सिदय कामाल माध्ये राजितम निर्विकल्पम् सद सद खिल भेदा आती तमेक स्वरूपम् प्रकृति विकृति शुन्यम् नेत्यमानन्दमूर्तिम् विमलपरमहं सम् रामक्रिष्णं भजामहा विमलपरमहं सम् रामक्रिष्णं भजामहा परमहं सहा प्रकोष्ठस्य अन्तहा स्वस्थाने उपविष्टहा अस्ति स्थंडिले मुखर्जेहे संबंधी हरिही मास्तरह इत्यादयह उपविष्टाहसंति कष्चन अपरिचितह परमहं साय प्रणामं कृत्वा एकत्र उपविष्टहा अस्ति तस्य निर्गमनानंतरं परमहं सहा तस्य नेत्रलक्षणं उत्तमम्न तस्य नेत्रवर्णहा मार्जार नेत्रवर्णहा इव इती उक्तवान हरिही हुक्काम सज्जी कृत्य परमहं साय दत्तवान परमहं सहा हुक्काम हस्ते ग्रिहीत्वा हरिम तवा हस्तं पश्यानि अहो सर्वमपि अस्ती येतत्थ अत्युत्तमलक्षणं तवा हस्तं किंचित्षिथिलय पश्यानि परमहं सहा स्वस्य हस्तस्य उपरी हरेहे हस्तं निधाय तस्य भारं परिशीलयनस्ती इव चालयनस्ती परमहं सहा इदानी मपी अस्य बुद्धिही बालक बुद्धिवत्व येशह इतोपी केनापी दोशेन नस्पृष्टह अस्ति भक्तान प्रती दृष्ट्वा हस्तं दृष्ट्वा एव मनुष्यह सरलहवा कपटीवा इती वक्तुम्षक्नोमि हरिम श्वशुरस्य ग्रिहं गच्च गत्वा पत्न्यासाकं सल्लापं कुरु इच्छा भवति चेत तयासाकं सरससल्लापं मपी कुरु मास्टरब्रती दृष्ट्वा किम समीची नम्वा मास्टरह शिष्टाहाच हसंति मास्टरह नूतन घटहाच दुष्टहाच भवति चेत तस्मिन पुनहा किमपी स्थापईतुम् नशक्यते परमहम सह असन सहा पूर्वमेव दुष्टहा घटहा इती तुम कथम जाना सी झाली